हेलो दोस्तों, अगर आप एसबीआई के कस्टमर हैं और एसबीआई yono ऐप का इस्तेमाल कर रहे हैं लेकिन आपको एक प्रॉब्लम मिल रही है, maximum attempt is executed for the day, please try again after midnight. अगर आपको ये वाला एरर शो हो रहा है midnight वाला और मैक्सिमम अटेम्प्ट लिखकर, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं मैक्सिमम अटेम्प्ट लिखा हुआ है और एरर शो हो रहा है और ओके करने के लिए बोल रहा है। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को कैसे आपको फिक्स करना है, चलिए आज की स्टूडियो में हम जानते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए आप अपने मोबाइल की सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में आप टाइप करेंगे ऐप मैनेजमेंट। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर टाइप कर लेना। सेटिंग में जाने के बाद आपको टाइप करना है ऐप मैनेजमेंट। अगर आपको इस तरह का सर्च बॉक्स नहीं दिख रहा है तो आप मैनुअली खोज सकते हैं। इस तरह से खोजना आसान है। तो ऐप मैनेजमेंट पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा है ऐप लिस्ट का, उस पर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने जितने भी आपके मोबाइल में ऐप हैं सब शो होने लगेगा। अब आपको yono yono S B I का जो ऐप है उसको ढूंढना है। तो चलिए हम ये yono S B I app को ढूंढ लेते हैं। तो दोस्तों S B I yono app यहाँ पर रहा, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर स्टोक यूजेज वाला एक ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आप स्टोक यूजेज पर क्लिक करें। तो क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर क्लियर डाटा पे क्लिक कर देना है और ओके कर देना है। अब आपका यहाँ से काम ख़त्म हो जाता है, आप सेटिंग से बाहर आ जाएंगे। और आप, आपको क्या करना है, S B I yono app जो है आप उसको अनइंस्टॉल कर देंगे अपने फ़ोन से। अनइंस्टॉल कर दें। अनइंस्टॉल पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो अभी दोस्तों S B I yono app uninstall हो चुका है। अब आपको दोबारा से गूगल प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पर दोबारा से सर्च कर लेना है yono एस बी I और आपको ऐप को दोबारा से इंस्टॉल करना है। तो S B I yono app को इंस्टॉल कर लेते हैं। तो दोस्तों इसमें थोड़ा समय लगेगा, तो थोड़ा इंतज़ार कर लेते हैं क्योंकि yono ऐप का जो साइज़ है काफ़ी बड़ा है। तो दोस्तों अभी app yono S B I app जो है इंस्टॉल हो चुका है। अब इसे हम ओपन कर लेंगे। ओपन होने में थोड़ा समय लगता है। अब यहाँ पर आपको अलाउ पर क्लिक कर देना है और आपको इजेक्टिंग S B I customer पर क्लिक करना है। दोबारा से अलाउ कर देना है और आपको अपना जो भी बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस सिम वन को या सिम टू को सेलेक्ट कर लें और प्रोसीड पर क्लिक करें और अलाउ पर क्लिक करें।
अब आपके सामने कुछ इस तरह का काउंटिंग चलना शुरू हो जाएगा। अब आपको थोड़ा इंतज़ार करना है। अब जो प्रॉब्लम है maximum attempt is exhausted for the day, please try again after midnight, ये वाली प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और आप आसानी से लॉगिन कर पाएंगे yono SBI app में। तो दोस्तों, अधिकतर लोगों की इस तरह प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। अगर आपकी प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होती है तो आपको दूसरे दिन का इंतज़ार करना होगा। लेकिन मैंने मतलब इस वीडियो को देखने के बाद बहुत सारे लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है, तो हो सकता है आपका भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो इस तरह से मैक्सिमम अटैम्प्ट वाले प्रॉब्लम को आप फिक्स कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख।